Hello guys, welcome back to my channel GIPL। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप driving license renewal फ़ी को पे कर सकते हैं, किस तरह से अबशर के थ्रू आप driving license को renew कर सकते हैं और साथ ही आपको ये भी बताऊंगा किस तरह से आप इस driving license को अपने नेशनल एड्रेस पे मंगवा सकते हैं। तो सबसे पहले पेमेंट की प्रोसेस को कंप्लीट कर लेते हैं। इसके लिए आपकी जिस भी बैंक में अकाउंट है आपको उस बैंक की एप्लीकेशन को ओपन कर लेनी है। मैं अपने अलराजी बैंक के एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। अपना अकाउंट ओपन करने के बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा पेमेंट्स, आपको इस पर क्लिक कर लेनी है। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे गवर्नमेंट पेमेंट का एक ऑप्शन है, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेनी है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको मिलेंगे, जैसे कि issue licence, issue licence from old licence, renew licence, replace lost licence, replace damage licence. तो सिंपली आपको renew लाइसेंस वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद बेनिफिशरी आईडी, इसमें आपको अपना इकामा नंबर इंटर करना होता है। उसके बाद जो आपका लाइसेंस है उसका टाइप यहाँ पे शो करनी होती है, तो आप चेक कर लेंगे जो भी आपका लाइसेंस है। जैसे कि मेरा प्राइवेट है तो मैं यहाँ पे प्राइवेट को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको ड्यूरेशन सिलेक्ट कर लेनी है, मैं यहाँ से फाइव इयर्स का ड्यूरेशन सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको कंफर्म बटन पे क्लिक कर लेनी है। उसके बाद आपको अपना अकाउंट यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है जिस अकाउंट से आप पेमेंट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपकी सारी डिटेल शो होने लगेगी, आपको नीचे कंफर्म वाले बटन पे क्लिक कर लेना है। पेमेंट वाले बटन पे क्लिक करते ही आपकी फ़ीस सक्सेसफुली पेड हो जाएगी। फ़ी पे करने के बाद driving license renew करनी है तो इसके लिए अबशर की एप्लीकेशन ओपन कर लेते हैं। जैसे ही आप अबशर अकाउंट ओपन करेंगे डैशबोर्ड पे ही आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा renew driving license, इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेनी है। यहाँ पे आने के बाद आपको Renewal पीरियड सेलेक्ट करनी होती है कि आपने फीस कितने ईयर के लिए पे किया है। मैंने फाइव ईयर के लिए पे किया है तो मैं यहाँ पे फाइव ईयर्स को सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद रिव्यू डिटेल्स पे क्लिक कर लेता हूँ। रिव्यू डिटेल पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पे डिटेल देख सकते हैं कि एक्सपायरी डेट आपको यहाँ पे शो होगी, आपका लाइसेंस किस टाइप का है वो शो होगा और उसके बाद Renewal पीरियड यानी कि कितने ईयर के लिए आपने इस फी को पे किया है वो यहाँ पे शो हो जाएगी। उसके बाद आपको टर्म कंडीशन वाले चेकबॉक्स पे क्लिक कर लेनी है। उसके बाद नीचे renew driving license वाले बटन पे क्लिक कर लेना है। Renew driving license वाले बटन पे क्लिक करने के बाद आपको कुछ ऐसा मैसेज भी शो हो सकता है अगर आपने driving license मेडिकल टेस्ट नहीं कराया है तो। Driving license renew करने के लिए मेडिकल टेस्ट रिपोर्ट Online करना ज़रूरी होता है और इस मेडिकल टेस्ट की फ़ी 150 रियाल होती है। मेडिकल रिपोर्ट Online होने के बाद आपको कुछ इस फॉर्मेट में दिखेगा जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। मेडिकल रिपोर्ट Online होते ही फिर से आप renew driving license वाले बटन पर क्लिक करेंगे। इस बटन पर क्लिक करते ही आपकी driving license renew हो जाएगी। तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं मेरी driving license ऑलरेडी रिन्यूड हो चुकी है। Driving license renew होने के बाद आप किस तरह से इसे अपने नेशनल एड्रेस पे डिलीवरी के लिए रिक्वेस्ट कर सकते हैं, तो आइए उसको भी यहाँ पे देख लेते हैं। तो इसके लिए आप नीचे में एक बटन दिख रहा होगा रिक्वेस्ट डिलीवरी का, इस पर आपको क्लिक कर लेनी है।
इस पर क्लिक करते ही आपको आपकी सारी डिटेल्स यहाँ पे शो होने लगेगी, जैसे कि आपका नेशनल एड्रेस, आपका मोबाइल नंबर, आपका ईमेल आईडी। आप चाहे तो अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे एडिट भी कर सकते हैं। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करके आपको नीचे आ जाना है, जहाँ पे आपको एक बटन मिलेगी रिव्यू डिटेल्स की, इस पर क्लिक कर लेंगे। उसके बाद आपको कंफर्म डिलीवरी वाले बटन पे क्लिक कर लेनी है। क्लिक करते ही आपके मोबाइल स्क्रीन पे एक मैसेज शो होगा, डिलीवरी रिक्वेस्ट क्रिएटेड, यानी कि एक दो रोज़ के अंदर ही आपकी renew driving license आपके नेशनल एड्रेस पे डिलीवर कर दी जाएगी। तो गाइज़, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.